छोटी सी गलतियाँ आपके चेहरे को, आपके स्किन को एकदम बर्बाद कर सकती हैं, बेकार कर सकती हैं। कई बार ऐसा होता कि आपको नॉलेज नहीं रहता कि हमें कौन सी चीज़ कैसे यूज़ करना है और आप अपने चेहरे पर यूज़ कर लेते हैं और आपकी स्किन ख़राब हो जाती है, आपको पिंपल्स होने लगते हैं, आपकी स्किन ड्राई होने लगती है और स्किन डार्क होने लगती है। आप समझ नहीं पाते कि आपकी स्किन क्यों ख़राब हो, हो रही है। फ्रेंड्स, हर कोई आपको बताता है और हर किसी को पता है कि नींबू को स्किन पर लगाने से दाग धब्बे जाते हैं और स्किन चमकदार होती है। होती है फ्रेंड्स, ये सच है, लेकिन अगर आप नींबू को डायरेक्ट अपने चेहरे पर रगड़ते हो, डायरेक्ट लगाते हो तो आपकी स्किन गोरी नहीं होगी, आपकी स्किन चमकदार नहीं होगी, बल्कि आपकी स्किन एकदम ख़राब हो जाएगी, एकदम ड्राई हो जाएगी। और जो सेंसिटिव स्किन वाले लोग हैं, इनकी स्किन तो फट भी सकती है और स्किन बिल्कुल रेड हो सकती है। तो आप बिल्कुल इन चीज़ों से बचिए। आपको नींबू को कभी अपने चेहरे पर डायरेक्ट नहीं लगाने हैं। आप किसी चीज़ में मिक्स करके, रेमेडीज़ में मिक्स करके आप लगा सकते हो, लेकिन आपको डायरेक्ट नींबू कभी नहीं लगाना है। दूसरा चीज़ जो आज आपका आता है, ये है नमक। नमक फ्रेंड्स लोग स्क्रब के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, लेकिन अगर डायरेक्ट आप नमक को आप चेहरे पर यूज़ करते हो तो आपका चेहरा झुलस जाता है और एकदम बेजान सा हो जाता है। तो आपको नमक को कभी भी डायरेक्ट अपने चेहरे पर यूज़ नहीं करना चाहिए। आपको कभी भी बेकिंग सोडा भी डायरेक्ट नहीं यूज़ करना चाहिए। आप रेमेडीज़ में यूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर बेकिंग सोडा आप डायरेक्ट यूज़ करते हो तो आपके चेहरे पर पिंपल्स आ जाते हैं और दाग धब्बे भी पड़ने का डर है। अब फ्रेंड्स जो आपका आता है ये सरसों का तेल। अगर सरसों का तेल आप अपने चेहरे पर रेगुलर यूज कर रहे हैं या स्किन पर, बॉडी पर, तो आपकी स्किन, आपका फेस डार्क हो जाएगा, आपका चेहरा जो है सांवला हो जाएगा, आपका रंग सांवला पड़ेगा। इसलिए आपको सरसों का तेल डायरेक्ट अपनी स्किन पर नहीं यूज़ कर।